फ्रेंड्स, गर्मियों का सीज़न आ गया है तो मैंने सोचा क्यों ना कच्ची कैरियों से एक मज़ेदार रेसिपी बनाई जाए। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्ची कैरियों की इंस्टेंट अचार, जो बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार इस तरह से तीखी और चटपटी इंस्टेंट अचार की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो अचार बनाने के लिए सबसे पहले मसाले तैयार करेंगे। यहाँ मैंने दो चम्मच काले वाले सरसों लिए हैं, एक चम्मच साबुत जीरा लेंगे, एक चम्मच धनिया लिया है, एक चम्मच Methi डालेंगे, एक चम्मच काली मिर्च ली है, दो चम्मच सौंफ लेंगे। अचार में सौंफ का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैं यहाँ दो चम्मच सौंफ का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ ही पाँच से छः लाल मिर्च भी डालेंगे और गैस का फ्लेम ऑन कर इसे हम तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर भुनेंगे, जब तक कि ये थोड़ा गोल्डन और इससे अच्छी तरह से खुशबू ना आने लग जाए तब तक मसालों को भुनें। मसाले थोड़े गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और खुशबू भी आने लग गई है। तो गैस का फ्लेम बंद कर इसे हम ठंडा होने देंगे और इसके बाद इसे हम दरदरा पीस लेंगे। और यहाँ मैंने 600 ग्राम कच्चे आम को अच्छी तरह से धो लेने के बाद पोंछ लिया था और इस तरह से स्लाइसेस में काट लिया है। इसे छिलके के साथ ही काटें और काटने के बाद इसे नहीं धोना है। और यहाँ मैंने थोड़े से अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ली है। अदरक लहसुन को चॉप कर लिया है और हरी मिर्च को इस तरह से बीच से काट लिया है। अगर आप अदरक लहसुन नहीं डालना चाहते हैं तो सिर्फ आम का ही अचार बनाएं। अब एक बड़े बर्तन में अदरक लहसुन और मिर्च को इसमें डाल देंगे और साथ ही आधा चम्मच हींग डालेंगे। अचार में हींग का इस्तेमाल ज़रूर करें। एक चम्मच कलौंजी डालेंगे, जिसे मंगरेला भी कहते हैं। एक चम्मच अजवाइन डाला है, एक चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मिर्च पाउडर मैंने कम ही लिया है क्योंकि हमने यहाँ हरी मिर्च और पीसने में भी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया हुआ है, तो अचार हमारी तीखी बनेगी। अब इन सबको मिक्स कर लें। यहाँ पैन गर्म होने रखा है, अब इसमें तेल डालेंगे। तो अचार के लिए मैं यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। सरसों तेल में अचार बहुत ही टेस्टी बनती है, पर अगर आप सरसों तेल पसंद नहीं करते हैं तो नॉर्मल कुकिंग ऑयल डालें। और इसे अच्छी तरह गर्म करना है जब तक कि इससे धुआं ना आने लग जाए। तेल हमारा अच्छी तरह गर्म हो चुका है तो गैस का फ्लेम बंद कर इस तेल को हम इस मसालों के ऊपर डाल देंगे। गर्म तेल डालने से अदरक लहसुन का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा और ड्राई मसाले थोड़े सिक भी जाएंगे। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें।
और इसे हम ढककर थोड़ी देर रख देते हैं ताकि तेल थोड़ा ठंडा भी हो जाए और अदरक लहसुन थोड़े तेल में पक भी जाए। और तेल ठंडा हो चुका है तो अब ये कटी हुई अम्बियाँ भी डाल देंगे। सभी अम्बियों को डाल दें और ये पिसा हुआ मसाला डालेंगे जो हमने पहले तैयार किया था। यहाँ मैंने मसाले को थोड़ा दरदरा ही पीसा है। अचार में मसाला थोड़ा दरदरा ही अच्छा लगता है। और अब नमक डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ मैं नॉर्मल नमक डाल रही हूँ। फ़िलहाल मेरे पास काला नमक नहीं है, बाद में मैं काला नमक भी डाल दूँगी। अचार में काला नमक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो दोनों नमक को आधा आधा कर कर डालें और इसे अब अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अगर आपको तेल कम लगे तो गर्म कर कर ऊपर से थोड़ा तेल डाल दें। पर फ्रेंड्स, ये इंस्टेंट अचार है, इसे हमें पंद्रह से बीस दिन में ख़त्म करना होता है तो बहुत ज़्यादा तेल डालने की भी ज़रूरत नहीं है। अचार का बहुत ही अच्छा कलर आ गया है, साथ ही बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से कच्ची कैरियों की अचार की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और इस अचार को अब हम किसी सूखे कंटेनर में रख देंगे और इसे फ्रिज में रखकर 15 से 20 दिन तक आराम से खाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you for watching.